Hello and welcome to NCERT zone. Speedy annual जो current affairs है January 2021 to December 2021, इसको हम डिस्कस कर रहे हैं, इसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले वीडियो में यानी कि कल तो हमने शुरुआत की थी speedy current affairs की, तो कल वाले वीडियो में हमने chapter1 के पहले पार्ट को पढ़ा था, ठीक है। तो उस वीडियो को देखने के बाद कुछ लोगों ने कमेंट किया कि थोड़ा बोरिंग सा है और सिर्फ नाम नाम है तो थोड़ा बोरिंग सा लग रहा है। तो मैं आपको एक ही बात कहना चाहूँगा कि अगर आपको, आप गुलाब की ख्वाहिश रखते हैं तो जो कांटे होते हैं ना उसमें, उसकी चुभन का ना थोड़ा सा आपको उसकी चुभन सहन, सहन करना पड़ेगा। इसके बिना आप गुलाब का जो वो है खुशबू, गुलाब की खुशबू, उसको प्राप्त नहीं कर सकते। तो आप ये सब छोड़िए कि थोड़ा बोरिंग है या फिर कुछ है, तो ठीक है ना, पढ़ाई है तो थोड़ा बोरिंग तो होना बनता भी है। तो <clears throat> मैं बस एक ही बात कहूँगा कि अगर आप स्पीडी के annual current affairs को कवर कर लेते हैं तो आपको कहीं और से current affairs के बारे में टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है, चाहे वो कोई bpsc का एग्ज़ाम दे रहे हो या MPSC का दे रहे हो, यूपीपीसीएस का दे रहे हो या फिर कोई आ, आ, स्टेट का कोई एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है, तो आपको किसी और जगह से पढ़ने के बारे में सोचना ही नहीं है। यहाँ पे मैं सिर्फ ऐसे बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि खुद धीरज सर ने जो यूपीपीसीएस का प्री अभी क्लियर किया है उसमें उन्होंने कहीं और से पढ़ा ही नहीं था, सिर्फ annual current affairs पढ़ा था, वो भी एडिटेरिया का पढ़ा था। आप सोचिए एडिटेरिया में इतना ज़्यादा डीपली दिया नहीं गया है जितना स्पीडी में दिया गया है। तो अगर आप स्पीडी अच्छे से कवर कर लेते हो तब सोचिए कितना ज़्यादा बेनिफिशियल आपके साथ रहेगा। तो ये सब बिल्कुल नहीं सोचना है कि बोरिंग, बोरिंग है या फिर कुछ और है, आपको सीधा सीधा क्या करना है, पढ़ते जाना है, ठीक है। एक बार में ना समझ में आए, दो बार वीडियो देखिए, तीन बार वीडियो देखिए, लिख लिख के याद करने की कोशिश करिए, समझने की कोशिश करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। और जब एक बार दिमाग में चीज़ें बैठनी शुरू हो जाएंगी ना, उसके बाद आपको क्या आ जाएगा, मज़ा ही आ जाएगा, ठीक है। तो पिछले वीडियो में हमने क्या-क्या बातें करी थी थोड़ा सा वो हम रिकॉल कर लेते हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो देखी नहीं है तो मैं आपसे एक ही गुजारिश करूंगा कि आप वो वीडियो सबसे पहले देखिए, उसके बाद ये सेकंड पार्ट देखिए, देखना शुरू करिए, जिससे क्या होगा, बिल्कुल आप सीक्वेंस वाइज ही चलेंगे जैसा ऐसा हम चल रहे होंगे, और आपका, आपका जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो कल वाले वीडियो में हमने बात की थी जो संवैधानिक पदाधिकारी होते हैं, जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इनके बारे में हमने डिस्कस किया था। उसके अलावा जुडिशियरी से रिलेटेड चीफ्स की हमने बात की थी। उसके अलावा इलेक्शन कमीशन से जुड़े हुए जितने भी हेड्स हैं उनकी बात की थी। कैग के चीफ्स की बात हमने की थी। उसके अलावा जो हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उनके जो प्रमुख हैं उनको, उनकी बात हमने की थी। अलग-अलग आयोगों के प्रमुख की अध्यक्ष की हमने बात की थी, सचिव की बात की थी, जैसे नीति आयोग वगैरह। अलग-अलग मंत्रालय के सचिवों की बात की थी, जैसे railway बोर्ड के सीईओ वगैरह की बात हमने की थी। महारत्न कंपनियों के जो प्रमुख हैं उनकी बात हमने की थी, ठीक है। उसके अलावा जो शिक्षण संस्थान है, अकादमिक संस्थान है, जैसे यूजीसी है, जेएनयू है, बीएचयू है, इग्नू है, इनके भी हमने वाइस चांसलर्स की बात हमने की थी। तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था, तो अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया है तो प्लीज़ सबसे पहले वो वीडियो देखिए, उसके बाद यहाँ से शुरू करिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। ये वीडियो कौन सा है? chapter1। chapter1 का नाम क्या है? कौन क्या कहाँ, उसका ये सेकंड पार्ट है। क्लियर है? एक ही पार्ट में हम सब कवर करेंगे तो और ज्यादा बोरिंग हो जाएगा, इस, इसलिए छोटे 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 पार्ट्स में हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आज के वीडियो में खेल संगठन के प्रमुखों की बात हम करेंगे। तो सबसे पहला जो हमारे पास है आईसीसी। आईसीसी क्या है? इंटरनेशनल, ठीक है, क्या है? International cricket council. इसके जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? ग्रेग बार्कले है। कौन है? ग्रेग बार्कले, जो कि न्यूजीलैंड के रहने वाले हैं। उसके अलावा अगर कार्यवाहक सीईओ की बात करें आईसीसी के, तो वो है जियोफ एरलांडिस। तो इसमें देखिए आपको ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आईसीसी के अध्यक्ष कौन है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कार्यवाहक सीईओ याद ना भी रहे तो कोई इशू नहीं है, तो आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ ये पता करके चलना है। ठीक है, कौन अध्यक्ष, तो अध्यक्ष कौन है आपको पता चल गया, ग्रेग बार्कले। उसके अलावा अगर हम बात करें आईसी एसीसी की, एसीसी यानी कि Asian cricket council, Asian cricket council, तो एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो अध्यक्ष है वो जय शाह है। कौन है? जय शाह है। उसके अलावा अगर हम बात करें प्रथम स्वतंत्र महिला निदेशक, किसकी? आईसीसी की प्रथम महिला स्वतंत्र महिला निदेशक, तो वो है इंदिरा नूई। उसके बाद बीसीसीआई की बारी आती है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, तो इसके अध्यक्ष अभी सौरभ गांगुली हैं। बीसीसीआई के सीईओ अभी हेमांग अमीन है। उसके अलावा मुख्य कोच, ये देखिए थोड़ा सा पुराना डेटा यहाँ पे है, मुख्य कोच यहाँ पे चेंज हो गया, जब ये पब्लिश हुआ होगा तब रवि शास्त्री थे, लेकिन अभी जो मुख्य कोच बन गए हैं वो कौन बन गए हैं? राहुल द्रविड़ बन गए हैं। तो आपको याद रखना है, यहाँ पे रवि शास्त्री नहीं होगा, क्या होगा? राहुल द्रविड़ होंगे। क्लियर? राहुल, पेन ठीक से चल नहीं रहा है, राहुल द्रविड़। चलिए अगर हम बात करें मुख्य कोच भारतीय महिला क्रिकेट टीम की, तो वो रमेश पवार है। उसके अलावा भारतीय खेल प्राधिकरण, ठीक है, इंडियन स्पोर्ट्स अथॉरिटी के जो महानिदेशक हैं वो है नीलम कपूर। वहीं पे डब्ल्यूएफआई यानी कि भारतीय कुश्ती फेडरेशन की अगर बात करें तो इसके अध्यक्ष है बृजभूषण शरण सिंह। एआईटीए यानी कि अखिल भारतीय टेनिस संघ की अगर बात करें तो इसके अध्यक्ष है अनिल जैन। वहीं पे एआईएफएफ यानी कि अखिल भारतीय फुटबॉल परिसंघ, इसके अगर बात करें अध्यक्ष की तो यह है प्रफुल्ल पटेल।
वहीं पे वॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं अच्युत सामंत। एआईसीएफ यानी कि अखिल भारतीय शतरंज संघ के अध्यक्ष हैं संजय कपूर। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं ज्ञानेंद्रो निगोमबाम। तो ये हॉकी इंडिया का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट बनता है तो इसको याद रखिएगा। उसके अलावा एएफआई भारतीय एथलेटिक फेडरेशन के अध्यक्ष है आदिल सुमरीवाला। बीएफआई यानी कि भारतीय मुक्केबाजी महासंघ, इसके जो अध्यक्ष है वो है अजय सिंह। और ए आईओए यानी कि भारतीय ओलंपिक संघ, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के जो अध्यक्ष है वो है नरेंद्र बत्रा। तो एक बार फिर से इसको रिपीट करते हैं। आईसीसी के अध्यक्ष ग्रेग बार्कले, कार्यवाहक सीईओ आईसीसी के जो फर्नांडिस, एसीसी के अध्यक्ष जय शाह, आईसीसी की प्रथम महिला महिला निदेशक वह इंदिरा नूई, बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरभ गांगुली, बीसीसीआई के सीईओ हेमांग अमीन, भारतीय क्रिकेट टीम के जो मुख्य कोच है हेड कोच राहुल द्रविड़ है, मुख्य कोच भारतीय महिला क्रिकेट टीम की रमेश पोवार है, भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक नीलम कपूर है, डब्ल्यूएफआई भारतीय कुश्ती फेडरेशन इसके अध्यक्ष है बृजभूषण शरण सिंह, वहीं पे एआईटीए अखिल भारतीय टेनिस संघ के जो है टेनिस एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं अनिल जैन, फुटबॉल फेडरेशन के जो अध्यक्ष हैं इंडियन फुटबॉल फेडरेशन इसके है प्रफुल्ल पटेल। वहीं पे अगर बात करें वॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया की तो इसके जो अध्यक्ष है वह है अच्युत सामंत। वहीं पे बात करें एआईसीएफ अखिल भारतीय शतरंज संघ के जो अध्यक्ष हैं वो है संजय कपूर। वहीं पे हॉकी इंडिया के अध्यक्ष है ज्ञानेंद्र निगोमबाम। एएफआई यानी कि भारतीय athletic federation, Indian athletic federation इसके जो अध्यक्ष है वो है Adille Sumariwalla. BFI Indian boxing federation के जो अध्यक्ष है वो है अजय सिंह और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के जो अध्यक्ष है वो है नरेंद्र बत्रा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है भारतीय तीरंदाजी संघ। भारतीय तीरंदाजी संघ इसके जो अध्यक्ष है वो अर्जुन मुंडा है। कौन है? अर्जुन मुंडा है। आईओसी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, इंडियन ओलंपिक कमेटी इसके जो अध्यक्ष है वो है थॉमस थॉमस बाख। कौन है? थॉमस बाख। याद रखना है थॉमस बाख जो कि जर्मनी के हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के जो वो है अध्यक्ष वो है थॉमस बाख। बात करें अगर हम अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स महासंघ की तो इसके अध्यक्ष हैं सेबेस्टियन को। कौन? सेबेस्टियन को, जो कि ब्रिटेन के रहने वाले हैं। तो ये सब इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार बस देख लीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक महासंघ के अध्यक्ष है सेबेस्टियन को। वहीं पे बात करें भारतीय बैडमिंटन संघ संघ की तो इसके जो है अध्यक्ष वो है हेमंत बिस्व शर्मा। तो इस ये याद रखना आपके लिए इजी होगा क्योंकि हेमंत बिस्व शर्मा जो है वो असम के चीफ मिनिस्टर भी हैं। क्लियर है? भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष कौन है? हेमंत बिस्व शर्मा। फीफा के अध्यक्ष की बात करें, ठीक है, तो ये है जियानी इन्फेंटिनो। फीफा के जो अध्यक्ष है वो है जियानी इन्फेंटिनो, ये इटली के रहने वाले हैं।
अगर बात करें हम <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ आईडब्ल्यूएफ की इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन, तो इसके अध्यक्ष है सहदेव यादव। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के जो अध्यक्ष है वो है सहदेव यादव। वहीं पे बात करें अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, तो इसके जो अध्यक्ष है वो है नरेंद्र बत्रा, ये भारत के रहने वाले हैं। अगर बात करें विश्व स्क्वैश फेडरेशन, तो इसके हैं जेना वोल्ड्रिस। तो देखिए जिस जिसके अध्यक्ष भारतीय है ना, अगर इंटरनेशनल फेडरेशन के अध्यक्ष भारतीय हैं तो वो थोड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो उसको याद जरूर रखिएगा। जैसे नरेंद्र बत्रा को याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष है। सहदेव यादव को याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष है, ठीक है। और फीफा तो इंपॉर्टेंट है ही है, जियानी इन्फेंटिनो। उसके अलावा अगर बात करें अंतर्राष्ट्रीय गोल्फ फेडरेशन के अध्यक्ष, तो ये है एनिका सारेन स्टैम, ये स्वीडन की, स्वीडन के रहने वाले हैं। वहीं पे बात करें अगर हम अध्यक्ष ए आई बी ए के, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग संघ के, तो ये है उमर क्रेमलेव, ये रूस के हैं। वहीं पे आईपीसी भारतीय पैरालंपिक कमेटी के जो अध्यक्ष है वो है दीपा मलिक। तो ये दीपा मलिक क्या है, अध्यक्ष है भारतीय ओलंपिक समिति की। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा जूम आउट करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए तो बीमा संस्थानों के प्रमुख की अब हम बात कर लेते हैं। वो पहले हमने बात की किसके, खेल संगठनों के प्रमुख की, अब बात करते हैं बीमा संस्थानों के प्रमुख की। तो जो बीमा संस्थानों के प्रमुख में बात करें तो सबसे पहले है यहाँ पे भारतीय बीमा नियामक और प्राधिकरण यानी कि आईआरडीए। आईआरडीए के जो अध्यक्ष है वो है सुभाष चंद्र खूंटिया। क्या है, सुभाष चंद्र खूंटिया। वहीं पे बात करें एलआईसी की, तो एलआईसी के अध्यक्ष है एम आर कुमार। बात करें एलआईसी के प्रबंध निदेशक की यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर की, एमडी की, तो वो है बीसी पटनायक। वहीं पे बात करें जीआईसी यानी कि जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की अगर बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं देवेश श्रीवास्तव। वहीं पे बात करें सीएमडी की, किसके, new India insurance company limited के सीएमडी की, तो वो है अतुल सहाय। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या क्या बनता है, एक तो एलआईसी इंपॉर्टेंट बनता है और उसके अलावा अभी तो एलआईसी, एलआईसी को याद रखिएगा, बाकी को भी आपको देखना है। वहीं पे बात करें निदेशक ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के निदेशक की, तो वो है S N Rajeshwari. United India insurance company के निदेशक हैं एस एल त्रिपाठी। एनआईसीएल यानी कि नेशनल इंश्योरेंस कंपनी के अध्यक्ष है तजिंदर मुखर्जी। और एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ है पीसी कांडपाल। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, आईआरडीए के अध्यक्ष है सुभाष चंद्र खूंटिया। वहीं पे बात करें एलआईसी के अध्यक्ष है एम आर कुमार। एलआईसी के प्रबंध निदेशक है बीसी पटनायक। जीआईसी के अध्यक्ष है यानी कि जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के अध्यक्ष है Devesh Srivastava. New India insurance company limited के सीएमडी है Atul Sahay, Oriental Insurance Company के निदेशक है S N Rajeshwari, United India Insurance Company के निदेशक है एस एल त्रिपाठी, एनआईसीएल के अध्यक्ष है Tajinder Mukherjee, SBI general insurance के एमडी और सीईओ है पीसी कांडपाल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब है कुछ बैंक के प्रमुख अधिकारी। तो बैंकों में क्या क्या हम पढ़ेंगे, एक तो केंद्रीय बैंक पढ़ेंगे, पब्लिक सेक्टर बैंक पढ़ेंगे, प्राइवेट बैंक, इन सब के हम बात करेंगे। अध्यक्ष की, एमडी की, सीएफओ की, जो भी है इसमें सब हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं केंद्रीय बैंक की, यानी कि सेंट्रल बैंक की। तो अभी सेंट्रल बैंक हमारा कौन है? आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके जो गवर्नर है वो कौन है? शक्तिकांत दास, और ये 25वें नंबर के गवर्नर है। अभी तक भारत में 24 गवर्नर ऑलरेडी रह चुके हैं और ये 25वें हैं। ठीक है, वहीं पे अगर उप गवर्नर्स की बात करें तो कौन कौन है? एक तो टी टी रविशंकर है, उसके अलावा एम राजेश्वर राव है, उसके अलावा महेश कुमार जैन है, उसके अलावा माइकल देवव्रत पात्रा है, यानी कि एमडी पात्रा है। क्लियर है? <clears throat> चलिए, मुख्य वित्तीय अधिकारी की बात अगर हम करें, ठीक है, तो वो कौन है आरबीआई के? वो है सुधा बालाकृष्णन। सुधा बालाकृष्णन यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, सीएफओ कौन है? सुधा बालाकृष्णन। अब बात करते हैं सार्वजनिक बैंकों में एमडी सीईओज की। तो सबसे पहले बात करते हैं भारतीय स्टेट बैंक की, यानी कि एसबीआई की। तो एसबीआई के अध्यक्ष अभी है Dinesh Kumar Khara, very very important, याद रखिएगा। उसके अलावा भारतीय स्टेट बैंक के सीएफओ यानी कि चीफ फाइनेंस फाइनेंस ऑफिसर यानी कि मुख्य वित्तीय अधिकारी कौन है? चरणजीत सिंह अत्रा। कौन है? चरणजीत सिंह अत्रा। वहीं पे अगर बात करें प्रबंध निदेशक की, एमडी की, तो एसबीआई के एमडी अभी है स्वामीनाथन जानकी रमन, स्वामीनाथन जानकी रमन, अश्विनी कुमार तिवारी, अश्विनी भाटिया, चल्ला श्रीनिवासुलू सेट्टी। तो ये सब क्या है? भारतीय स्टेट बैंक के एमडीज हैं। क्लियर? <clears throat> चलिए, बैंक ऑफ बड़ौदा के जो अभी आ, कौन है अध्यक्ष? तो बैंक ऑफ बड़ौदा के Sanjeev Chadha, bank of India के है Atanu Kumar Das, bank of Maharashtra के है A S Rajeev, Canara bank के है लिंगम वेंकट प्रभाकर। बात करते हैं अब हम सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की। ठीक है, तो देखिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के जो एमडी और सीईओ है वो है मातम वेंकट राव। इंडियन बैंक के है शांतिलाल जैन। कौन है? Shantilal Jain. Indian Overseas Bank के है Partha Pratima Sen Gupta. Punjab National Bank के है S S Mallikarjun Rao. Punjab and Sind Bank के हैं एस कृष्णन। यूको बैंक के है अतुल कुमार गोयल और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के है जी राज किरण राय। क्लियर है? एक बार फिर से रिपीट करते हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा के है Sanjeev Chadha, bank of India के है अतनु कुमार दास, बैंक ऑफ महाराष्ट्र के है ए एस राजीव, केनरा बैंक के अध्यक्ष हैं यानी सीईओ हैं लिंगम वेंकट प्रभाकर, सेंट्रल बैंक के एमडी एंड सीईओ हैं माधव वेंकट राव, इंडियन बैंक के हैं शांतिलाल जैन, इंडियन ओवरसीज बैंक के हैं पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता, पंजाब नेशनल बैंक के हैं S S Mallikarjun Rao, Punjab and Sind bank के हैं एस कृष्णन, यूको बैंक के हैं Atul Kumar Goyal, Union Bank of India के हैं जी राज किरण राय। एक छोटा सा नोट है यहाँ पे, 30 अगस्त 2019 को 10 सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का 4 बड़े सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में विलय के बाद वर्तमान में भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की जो संख्या है वो 12 हो गई है। ठीक है, तो 30 अगस्त 2019 को क्या हुआ, 10 जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स थे उनका 4 बड़े पब्लिक सेक्टर बैंक्स में क्या हो गया, मर्ज कर दिया गया उनको। तो घट करके जो अब संख्या है कितनी हो गई है पब्लिक सेक्टर बैंक्स की, वो 12 हो गई है। इलाहाबाद बैंक जो है, इलाहाबाद बैंक, इसका, इसको मर्ज कर दिया गया इंडियन बैंक में। आंध्रा बैंक को मर्ज कर दिया गया यूनियन बैंक में, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स को मर्ज कर दिया गया यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया में। Sorry, <clears throat> Union Bank of India में किसको कर दिया गया, इंडियन बैंक, आंध्रा बैंक को, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया, इन दोनों को एक साथ किया गया। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया को कर दिया गया पंजाब नेशनल बैंक में। वहीं पे सिंडिकेट बैंक को कर दिया गया केनरा बैंक में। विजया बैंक और देना बैंक दोनों को कर दिया गया कहाँ पे, बैंक ऑफ बड़ौदा में। तो घट करके अब कितनी हो गई है टोटल पब्लिक सेक्टर बैंक की अगर हम बात करें तो वो हो गई है 12। क्लियर है। अब कुछ प्राइवेट बैंक के सीईओज की बात करते हैं। तो सबसे पहले है यहाँ पे एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक के जो सीईओ है वो है अमिताभ चौधरी। बंधन बैंक के सीईओ है चंद्रशेखर घोष। कोटक महिंद्रा बैंक के सीईओ है उदय कोटक। इंडसइंड बैंक के सीईओ है Govind Jain. Bank of West के सीईओ है नंदिता बख्शी। आईसीआईसीआई बैंक की सीईओ है संदीप बख्शी, आई मीन के सीईओ है संदीप बख्शी। एचडीएफसी बैंक के सीईओ हैं <clears throat> शशिधर जगदीशन। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के सीईओ हैं वी वैद्यनाथन। यस बैंक के सीईओ हैं प्रशांत कुमार। सिटी यूनियन बैंक के सीईओ हैं एन कामाकोदी। भारतीय डाक भुगतान बैंक यानी कि इंडियन पोस्ट पेमेंट्स बैंक, इसके जो सीईओ हैं वो है जे वेंकटरामू। धनलक्ष्मी बैंक के सीईओ हैं जे के शिवन। जम्मू एंड कश्मीर बैंक के सीईओ हैं Bal-, Baldev Prakash. Paytm bank payment bank के जो चेयरमैन है वो है विजय शेखर शर्मा। Paytm मनी के सीईओ हैं वरुण श्रीधर। अध्यक्ष हैं भारतीय लघु विकास बैंक के यानी कि सिडबी के जो अध्यक्ष अभी हैं वो है एस रमन। आगे बढ़ते हैं।
आईडीबीआई बैंक के जो सीईओ हैं वो हैं राकेश शर्मा। एग्जिम बैंक यानी कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक के सीईओ हैं हर्षा भूपेंद्र बंगारी। नाबार्ड के अभी सीईओ हैं गोविंद राजुलू चिंतला। आईबीए यानी कि भारतीय बैंक संघ, इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन, इसके अध्यक्ष अभी है ए के गोयल। सीईओ कौन है? ए के गोयल। एनएचबी की अगर बात करें, नेशनल होम, अ, बैंक, तो ये है राष्ट्रीय आवास बैंक के एमडी है शारदा कुमार होटा। पीएमसी बैंक के प्रशासक है ए के दीक्षित। करूर वैश्य बैंक की एमडी एंड सीईओ है रमेश बाबू बद्दू। फेडरल बैंक के सीईओ है दिलीप सादरंगानी। फेडरल बैंक के, अच्छा सॉरी, फेडरल बैंक के ये अध्यक्ष हैं दिलीप सादरंगानी और सीईओ है फेडरल बैंक के श्याम श्रीनिवासन। एचडीएफसी लाइफ के सीईओ हैं विभा पड़ालकर। डीसीबी बैंक के जो हैं वो है मुरली एम नटराजन और भारतीय महिला बैंक के जो अध्यक्ष है वो है एस एम स्वाति। कौन है? एस एम स्वाति। तो ये रहे कुछ प्राइवेट बैंक्स के सीईओज एंड एक और छोटा सा नोट है यहाँ पे, नोट है 1 अप्रैल 2015 से आईएनजी वैश्य बैंक का जो विलय है वो कोटक महिंद्रा बैंक में हो गया है। हाल ही में लक्ष्मी विलास बैंक का विलय किससे हो गया है? सिंगापुर के डीबीएस बैंक की भारतीय शाखा में किया गया है। लक्ष्मी विलास बैंक को कहाँ पे मर्ज कर दिया गया है? डीबीएस बैंक की जो, अ, सिंगापुर की जो डीबीएस बैंक है उसकी भारतीय ब्रांच में लक्ष्मी विलास बैंक का विलय कर दिया गया है। और आईएनजी वैश्य बैंक का जो है वो कोटक विलय, अ, सॉरी विलय कहाँ पे हो गया था? कोटक महिंद्रा बैंक में हो गया था। अब ये लास्ट, आज के इस वीडियो का लास्ट टॉपिक हम कवर करेंगे, वो है रक्षा उपकरण। तो देखिए कौन सा र-, रक्षा उपकरण कहाँ पे विकसित किया गया और ये क्या है, ठीक है। अगर हम बात करें हेलिना की, हेलिना एक उपकरण है, इसको, इसका विकास भारत में किया गया। और ये क्या है, हेलिना क्या है? तो हेलिना एक टैंक, अ, टैंक रोधी मिसाइल है। हेलिना क्या है? एक टैंक रोधी <clears throat> मिसाइल है। चिनूक अमेरिकी कंपनी बोइंग ने इसको डेवलप किया है और चिनूक एक हेलीकॉप्टर है। बराक 8 क्या है? डीआरडीओ व इजरायल ने दोनों ने मिलके किया है। और ये डीआरडीओ, सॉरी, बराक 8 क्या है? सरफेस टू एयर मिसाइल है। वहीं पे आईएनएस वेला की बात करें तो फ्रांस ने इसको डेवलप किया है और ये स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है। क्या है? आईएनएस वेला क्या है? एक पनडुब्बी है। राफेल फ्रांस में किया गया है, डसॉल्ट एविएशन ने इसको डेवलप किया है और ये लड़ाकू विमान है। अभी हाल ही में यहाँ पे 5 राफेल आए थे। एस फोर हंड्रेड क्या है? ये रूस में डेवलप्ड है और ये एक एयर डिफेंस सिस्टम है। एयर से ही एयर में इसको क्या करना है, मतलब कोई भी कंट्री लगा सकती है इसको बाहरी खतरों से बचने के लिए। पिनाक क्या है? भारत में डेवलप्ड है, पहला स्वदेशी रॉकेट है। कौन है? पहला स्वदेशी रॉकेट है पिनाक, जो कि भारत में डेवलप किया गया है। आईएनएस कलवरी स्वदेश निर्मित, इसको भी भारत में डेवलप किया गया है और ये एक स्कॉर्पियन श्रेणी का पनडुब्बी है आईएनएस कलवरी।
अपाचे की बात करें तो अमेरिका ने इसको डेवलप किया है और ये लड़ाकू हेलीकॉप्टर होता है। क्लियर है, लड़ाकू हेलीकॉप्टर होता है। अच्छा, थोड़े बहुत और है। ओके, एक और टॉपिक अभी बचा हुआ है, आर्थिक वाणिज्यिक संस्थाओं संगठनों के प्रमुख। तो देखिए फिक्की की अगर बात करें तो फिक्की के महासचिव है दिलीप चिनॉय, फिक्की के अध्यक्ष अभी हैं उदय शंकर। एसोचैम की अगर बात करें तो एसोचैम के अध्यक्ष है विनीत अग्रवाल, एसोचैम के महासचिव है सौरभ सान्याल। सीआईआई सीआईआई के अध्यक्ष हैं टीवी नरेंद्रन, इफ्को के अध्यक्ष हैं बलवीर सिंह नकई, नास्कॉम के चेयरपर्सन है रेखा मेनन, नास्कॉम के प्रेसिडेंट है Debjani Ghosh, UTI unit trust of India के अध्यक्ष हैं लियो पुरी और international chamber of international chamber of commerce India के जो अध्यक्ष है वो है विक्रमजीत साहनी। कौन है? विक्रमजीत साहनी, माफ करिएगा। तो international chamber of commerce India के अध्यक्ष है विक्रमजीत साहनी और एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष है गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। वहीं पे बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के सीईओ है आशीष कुमार चौहान। <clears throat> तो ये था फर्स्ट चैप्टर कौन क्या कहाँ का। सेकंड पार्ट, एक दो पार्ट और आएंगे, उसके बाद हम पहले चैप्टर को कवर कर लेंगे, speedy current affairs के पहले चैप्टर को कवर कर लेंगे, फिर हम ऐसे ही धीरे धीरे पूरे बुक को कवर कर लेंगे। ज़्यादा दिन नहीं लगेगा, थोड़ा थोड़ा करके करेंगे, मज़ा भी आएगा और ज़्यादा बर्डन भी नहीं हम पे पड़ेगा, ठीक है। तो डेटा क्योंकि बहुत ज़्यादा है, सिर्फ नाम ही नाम है, तो हो सकता है बोरिंग तो आपको लगेगा, लेकिन आपको दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी बार आप देख सकते हो देखो वीडियो, मस्त आपको एकदम समझ में आने लग जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो के अंत में कहना फॉर्मेलिटी होती है, लेकिन ये तो आपका दायित्व बनता है कि आप वीडियो को क्या करें, वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ कमेंट करके बताएं कैसा लगा आपको ये वीडियो। उसके अलावा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, जितना ज़्यादा शेयर करेंगे जितना ज़्यादा उतना ज़्यादा हमें मोटिवेशन मिलेगा। उसके अलावा अगर आप नए हैं चैनल पे, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe to the NCERT zone. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले पार्ट के साथ। Till then keep watching NCERT zone, be happy, good bye and take care.